हेलो, जब भी तुम्हारा हौसला आसमान तक जाएगा, जब भी तुम्हारा हौसला आसमान तक जाएगा, याद रखना कोई ना कोई तुम्हारे पंख काटने जरूर आएगा। इसके पहले क्या क्या पढ़ा था? इकाई अंक जब सिंपल वाले नंबर दिए हों तब ये हम लोगों ने पढ़ लिया था ना। जैसे अगर मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछूं, तीस नौ सौ दस, देख लीजिए यही है ना, इसका घात अगर उन्नीस सौ छियानवे है का इकाई अंक क्या होगा? बताओ क्या होगा इसका इकाई अंक क्या होगा? ऑप्शन है फोर होगा, वन होगा, टू होगा या थ्री होगा। बताओ। ये क्वेश्चन है जो बच्चा पीछे क्लास देखा था वो दो सेकंड में कर ले जाएगा, और जो नहीं देखा था वो दो दिन में भी नहीं कर पाएगा। ट्राई करके बताओ। मैंने बहुत ही विशेष ट्रिक से इसको बताया था कि आप इसे देखते झट का पट्ट कर ले जाओगे। आज फैक्टोरियल वाला देखेंगे। फैक्टोरियल वाला क्वेश्चन बहुत कम आता है लेकिन इंपॉर्टेंट है, कुछ भी छोड़ना नहीं अपनी तरफ से। अर्पित ठीक है, पढ़ लो बच्चा, पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी पढ़ो लेकिन पढ़ो। इसमें क्या है, लास्ट में जीरो है ना? हम्म, करके देखो फिर मुझे बताना। इकाई अंक जीरो आएगा ना? बिल्कुल सही, इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है, इकाई अंक शून्य आएगा, क्योंकि जब इसे तुम चार से भाग करोगे 96 को तो जीरो आ जाएगा, तो जीरो का पावर जीरो हमेशा जीरो ही होगा, इसमें से कोई ऑप्शन सही नहीं है। बिल्कुल करेक्ट, ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग, कोई दिक्कत नहीं है, सब बढ़िया चल रहा है ना? बोल दो एक बार, हट गया हूं मैं सामने से, दिख तो रहा है ना पूरा पूरा? चलो भाई ठीक है, तो ये आप लोग कर लेंगे। अच्छा अगर इसमें पंद्रह का घात मैं कर दूं तब क्या होगा? हम्म मान लो कि मैंने इसमें ऐसे कर दिया, इस पे अगर मैंने घात कर दिया वन नाइन नाइन सिक्स, इसमें इकाई अंक क्या आएगा भैया? कल पढ़ाया हूं मैं, इसमें इकाई अंक क्या आएगा? What is the unit digit for this question?
देखिए सब कुछ क्लियर होगा अगर आप रेगुलर आएंगे, रेगुलरिटी बहुत ज़रूरी है। तो कल वाली क्लास आप ज़रूर देख लीजिए। मैं ऊपर पहुंच नहीं रहा हूं इसलिए लिख दे रहा हूं कुछ भी गंदा सा, तो कोई दिक्कत नहीं। ओके, हम्म, ये सब मैं कल पढ़ा चुका हूं। आज घातों में इकाई अंक वाला टॉपिक चलेगा, लेकिन कुछ अलग तरह का क्वेश्चन कुछ अलग होगा। डालो हेडिंग लिखो, इकाई अंक, यूनिट डिजिट, आ, ऐसे लिख लो भैया, इकाई अंक। ओके, क्वेश्चन के टाइप आज अलग होंगे। आ, हम्म, कैसे? कल आपने सिंपल सिंपल नंबर ऐसे देखा था ना, आज जब इनका जोड़ घटाना गुणा भाग हो तब कैसे करोगे? देखो पहले प्लस की स्थिति में देख लेते हैं, फिर माइनस वाला बाद में देखेंगे, ठीक है। हाँ, मैंने टाइप सारे नोट करके लाए हैं यहाँ पे, किस किस टाइप के आज करना है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मान लीजिए कि मैंने क्या बताया था कल, पहले तो ये जानो आप लोग, थोड़ा सा पहले समझ लो। मैंने कहा था कि आधार में इकाई अंक, सूत्र लिख लो भैया पहले इस साइड में, यहाँ पे ये फिर से रिपीट कर दे रहा हूं, लिखो आधार में इकाई अंक, आधार में इकाई अंक, इसकी घात क्या रहेगी, जो भी घात रहेगा, घात बटा चार का शेष, यही आंसर होता है, ये फार्मूला लगता है, ठीक है। लास्ट में मैंने शेष लिखा है, थोड़ा हमें लगता है निकल गया बाहर ना, यहाँ पे शेष है, ठीक है, थोड़ा छोटा कर लो, का शेष, ओके, ये फार्मूला है। तो अगर मैं छोटा सा क्वेश्चन ये दिया तो आप लोगों ने कर ही लिया। इसमें एक चीज और ध्यान रखना है, अगर इसको चार से भाग करें जीरो आ जाए तो उस पर हमेशा घात चार लगाई जाती है, जीरो को चार से रिप्लेस कर लेते हैं, याद है तुम्हें ना। चलो फिर काहे को देर, देखो 215 इसकी घात है आ, मान लो मेरे भाई 33, ठीक है, और प्लस ए में है 121, इसकी घात सत्रह के योग में इकाई अंक बताओ, के योग में यूनिट डिजिट बताइए, यानी इकाई अंक बताइए। कितने लोग कर लेंगे? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस तरह का क्वेश्चन कितने लोग कर लेंगे बोलो? कर लोगे सभी पक्का? मैं सबका कमेंट देख रहा हूं। रोहित जी कमेंट आपका आ रहा है, अर्पित सिंह आपका भी कमेंट आ रहा है, पारुल सिंह, सौम्या शुक्ला, रंजन आपका भी कमेंट आ रहा है, सबका कमेंट मुझे दिख रहा है। सिंपल है, बहुत ही सिंपल है, एकदम आसान है। देखिए साथियों यहाँ पे समझिए, जो लास्ट का डिजिट है हमें सिर्फ उतने से मतलब होता है, फाइव, इसको फोर से भाग करेंगे थर्टी थ्री को, और इसका लास्ट डिजिट है वन, वन का जो पावर है ये इसको भी फोर से भाग करेंगे, जो शेषफल आएगा मेरे भैया, जब तैंतीस में तुम भाग करोगे चार से, तो ये सबको पता है कि चार अठे बत्तीस, शेषफल एक आएगा, यानी यहां पर फाइव का पावर कितना आएगा वन, और प्लस इसको भाग करोगे यहां भी शेषफल वन ही आएगा। फाइनल में ये पांच और ये एक बराबर छः, आंसर भी छः ही आएगा, बस कुछ नहीं करना है। बोलो कितना आसान था कि नहीं? मॉम डैड ये कह रहे हैं कि हम कर लेंगे, इनका नाम है मॉम डैड। वैसे आप लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हो, पता नहीं क्यों। ज़्यादा क्लास भी नहीं चली थी फिर भी यूट्यूब नोटिफिकेशन नहीं दिया क्या सबको? कहाँ चले गए सब, कुछ समझ में नहीं आ रहा मुझे। आगे बढ़े, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड भाई। देखो यहाँ पे समझो, अब ये हो गया फाइनल। इस तरह का योग वाले में एक और कर लीजिए, फिर हम और आल, मतलब थोड़ा सा नेक्स्ट टाइप में चलेंगे। देखिए सबसे आसान है जोड़ना घटाना, सॉरी जोड़ना गुणा और भाग। घटाना वाला थोड़ा सा झमेला टाइप का है, उसमें थोड़ा दिमाग ज्यादा लगाना पड़ेगा। बाकी जोड़ने में और गुणा वाले में तो एकदम रसमलाई है। हम्म, समझो फिर समझो। आ, इस टाइप का सेकंड क्वेश्चन जैसे मैंने लिखा मान लो 217, इसकी पावर मैंने लिख दिया 37, 137 ले लो, कोई दिक्कत नहीं, और प्लस 319 इसकी घात 543 के योग में इकाई अंक क्या होगा बताओ? के योग में इकाई अंक क्या होगा? पहला ऑप्शन है वन, दूसरा है छः, तीसरा है तीन, चौथा है नॉन ऑफ दीज. जल्दी करें, कृपया जल्दी करें। अश्वनी कुमार, सीता गुप्ता, अर्पिता यादव और एनीवन? अंजलि, निधि कुमारी। देखिए कुछ लोगों के कमेंट्स हाइड हो रहे हैं, उनको मैं शो भी नहीं करूंगा, मुझे दिख रहे हैं, बस आप ये जान लो कि मैं आपको देख रहा हूं बस। चलो अब देखिए आगे समझिए, इसमें बहुत सिंपल है, मुझे पता है इसको ज़्यादा लोग नहीं देखेंगे, बेसिक जीरो लेवल वाले इसको नहीं देखेंगे, भाग जाएंगे, फिर भी मैं पढ़ाऊंगा। इसका हमें लगता है छः आएगा क्या? पारुल बहुत अच्छे, वेरी गुड, पारुल का सही है, ठीक है, कोई बात नहीं मेरे भाई। आओ चलो, स्ट्रीम हेल्थ इसकी क्या हाल चाल है? बेहतर है। तो लास्ट वाला डिजिट लोगे पहले सेवन, और उसके बाद इसके भी लास्ट के दो ही अंक लो, तीनों लगे लेने से कोई मतलब नहीं, लास्ट का दो अंक ले लो बस, चाहे तो तुम एक ही अंक ले लो लास्ट का, ये तो दो ही ले लो, भाग देना आसान रहेगा। इसका लास्ट का अंक नौ है, इसका लास्ट का फोर्टी थ्री। देखो भैया इसको भाग करोगे बाबू जब सैंतीस में चार से तो शेषफल एक आएगा, तुम्हें पता है चार नौ छत्तीस ना, वन शेषफल आएगा, तो बाबू ये सेवन का पावर वन हो जाएगा। इसको भी जब तुम भाग करोगे तो चार से कितना आएगा? आएगा तीन आएगा ना, तो ये हो जाएगा तीन, ये सात, ये नौ नवा इक्यासी नवैया भाई साहब, नौ एक कम नौ, नौ अठे बहत्तर, इनको जोड़ लो इसमें, ये हो जाएगा सात सौ छत्तीस। हमें निकालना है इकाई अंक। देखो इसको जोड़ने की भी जरूरत नहीं थी, आंसर तो हमारा आ गया फिलहाल छः। देखो मेरे भाई मेरे बाबू, इसको पूरा नहीं जोड़ना चाहिए था, कोई मतलब नहीं, हमें ये जोड़ना, इसका इकाई अंक जोड़ना बस। तो नौ सात सोलह जोड़ना भी आसान है, इकाई अंक छः आया, बीबी वाला सही है।
सबको समझ में आ रहा है? मजा आ रही तो सेशन को लाइक भी करो भैया मेरे, फटाफट लाइक करो, देर ना करो, ऐसे टाइम में मजा नहीं आ रही। हम्म सूरज गेमर, ठीक है सूरज, वेरी गुड। तो चलो आगे बढ़ते हैं। आ, ये क्लास इस पे भी बंद करना पड़ेगा, एक सेकंड रुकना आप लोग। इसको इन्होंने बंद करके रख दिया, मैं क्या बताऊं इनको। आप लोग केवल मुझे टाइम देना, आधा मिनट निवेदन है। मैं कुछ देखना चाहता हूँ, कुछ टेक्निकल इश्यूज हो रहे हैं यहाँ पे। थोड़ा सा रुकना मेरे भाई, मेरे बाबू, थोड़ा सा रुकना, थोड़ा सा रुकना मेरे बंधु, थोड़ा सा रुकना। ठीक है, बस हो गया, क्योंकि लाइव सेशन जो है अभी दूसरे वाले चैनल पे भी स्टार्ट हुआ था, तो वो उसमें कुछ प्रॉब्लम आ रही थी। ठीक है, डन। तो इस तरह के सारे क्वेश्चन कर लेंगे, एक बार बोलो यस। ये जोड़ वाले सारे क्वेश्चन कर लोगे सभी? पक्का कर लोगे ना ऐसे जितने आएंगे? इसी तरह के सेम गुड़ा वाले कर लोगे। अगर इसमें मल्टीपल लगा रहेगा तो यहाँ गुड़ा कर लोगे बस, और क्या करना है। चलो एक आध दो बता ही देता हूं। देखो इसी तरह के सेम टू सेम गुड़ा वाला कर लोगे, मल्टीपल वाला, भाग वाला भी ऐसा ही हो जाएगा, सिर्फ घटाने वाले में थोड़ा लोचा होता है, वो भी मैं बता देगा हूं अभी, सब बता देगा भाई, मैं, मैं सब बता देगा, मैं अब दूसरे भाषा में बोलेगा, समझ रहे हो कि नहीं? नहीं दूसरे भाषा में नहीं बोलेंगे, बोलेंगे हम ऐसे चुप्पे चुप्पे, टेंशन ना लो। चलो भाई काहे को मिट जा रहा है, मेरी पेनिया उनिया कहाँ गई सब? दिनेश समझ में आ रहा हो चचा? सभी कर लोगे? देखो सुनो, इस टाइप में क्वेश्चन नंबर पांच डाल दो, कोड नंबर है ये, लिखो चार सौ अड़तीस, इसकी पावर है दो सौ बत्तीस गुड़ा नौ सौ बीस, इसकी पावर है एक सौ अड़तालीस। ठीक है, में यूनिट डिजिट बताइए, इकाई अंक बताइए। चलो फटाफट बताओ।
जल्दी करो भाई, जल्दी करो। ऑप्शन एक ही बदल दो, यह सात हो जाएगा, यह नौ हो जाएगा, यह छः हो जाएगा, यह नन ऑफ these. बोलिए, आएगा ना, पक्का कर लोगे? देखिए मैं बताता हूँ, समझिए। हमें क्या करना है, इसका लास्ट का अंक लेना है, आठ है, और इसके भी लास्ट के ही अंक लेने हैं, इसको चार से भाग करना है। इसका लास्ट का अंक लेना है, इसका भी लास्ट का अंक लेकर के चार से भाग करना है। भैया इसका जब चार से भाग करोगे तो शेषफल जीरो आएगा बाबू, आठ चौक बत्तीस। हमें सिर्फ शेषफल से मतलब होता है बस, भागफल भागफल से नहीं। इसमें जब तुम भाग करोगे तो इसमें भी शेषफल जीरो आएगा। अरे मेरे यार ये कुछ भी आए लेकिन, लेकिन का, का लेकिन सब जीरो तो हो रहा है, चौपट हो रहा है सब। जब किसी की घात जीरो उरो होती तो क्या होता है? हम्म? किसी भी वेरिएबल या किसी भी नंबर की पावर जीरो होती है तो उसका मान वन होता है चाचा। ये कुछ लोग सब जीरो जीरो करने वाले होंगे, ऐसा नहीं होता है, लेकिन इसकी किस्मत ही खराब है। इसका मान वन हो जाएगा लेकिन ये जीरो हो जाएगा, जीरो का पावर जीरो मतलब जीरो हो जाएगा, कुल मिला के फाइनल में जीरो ही आएगा। क्यों, सही जा रहा है कि नहीं? हम्म, आया समझ में? अर्पित सिंह कुछ समझ में आ रहा है? लिख लीजिए फटाफट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ते हैं, जल्दी करें। देखिए कहीं कहीं कभी कभी छोटी मोटी मानवीय त्रुटि हो जाती है तो उसे आप कमेंट जरूर करके बताएं। हमारी भरपूर कोशिश होती है कि ऐसा कहीं ना हो, लेकिन फिर भी हो जाता है तो क्या करेंगे, खुदा को जो मंजूर है वही होता है। मिटाऊं तो ये जोड़ना घटाना, सॉरी जोड़ना और गुणा हो गया, भाग भी ऐसे कर लोगे। मैं घटाना वाला बताता हूं क्योंकि वो थोड़ा सा कठिन है, मतलब अलग है। इसके बाद इंपॉर्टेंट एक फैक्टोरियल वाला है। आप लोग सेशन को लाइक नहीं कर रहे हो, क्यों? क्या चाहिए बताओ, चाहिए क्या आपको? बोलिए ना, क्या चाहिए आपको? तो निवेदन है सेशन को लाइक जरूर करें, आपकी जिम्मेदारी भी है ना, लाइक जरूर करें। अब घटाने वाले में देख लो, जैसे मान लो मैंने इसमें क्वेश्चन नंबर कुछ भी डाल दो, ये कोड है, इस क्वेश्चन से कोई मतलब नहीं, नहीं तो कहो कि ये तो पाँच के बाद आठ लिख रहे हो, आठ के बाद बारह लिख रहे हो, का है कोई इससे नहीं मतलब है। ये है दो सौ बयासी, थोड़ा दूर दूर लिख दो, काहे को सटा रहे हो। आ, इसकी घात छियासी है, माइनस वन नाइन सिक्स इसकी घात फोर्टी टू है। मैं यूनिट डिजिट बताओ, कोई बता लेगा? फटाफट बताओ। पहला ऑप्शन है कि सात होगा, दूसरा है आठ होगा, तीसरा है नौ होगा और अगला ज़ीरो होगा। देखिए यूनिट डिजिट मतलब इकाई अंक, ये शायद मैं इंग्लिश लिख के गलत किया हूं। इकाई अंक बताइए। देखो बहुत सिंपल है मेरे भाई, पहले आपको दो लेना है। 86 को जब तुम फोर से भाग करोगे, भाग करके देख लो शेषफल कितना आएगा, दो आएगा, भाग करके देख लो तो इसकी घात दो आएगा। मैं सीधा सीधा लिखूंगा छह। देखो एक चीज मैं आपको ट्रिक बताया था सिस्टम से, चाहे वैसे बताऊं या ना बताऊं, अगर बेस जीरो वन फाइव सिक्स रहता है तो उसकी घात कुछ भी हो उसका इकाई अंक हमेशा छह आता है। वो सॉरी छह नहीं आता, मतलब वही संख्या आती है जो उसका इकाई अंक रहता है। तो इसका इकाई अंक छह है तो इसका इकाई अंक छह आएगा भी, चाहे कुछ करो चाहे ना करो, लेकिन कर लेता हूं। इसको जब भाग करोगे मेरे भाई चार से तो छह शेषफल आएगा, तो ये छह घात हो जाएगा। ये आपका चार हो गया और ये क्या हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा ना। तो आप इसको छत्तीस से नहीं घटाओगे, हमें इकाई अंक से ही मतलब होता है, तो हम इसको फोर माइनस सिक्स करेंगे, इक्वल आठ आएगा। आप कहोगे कहो गुरुजी ये चार में से छह घटाने पे आठ कब से आने लगा, यही तो कहोगे ना। लेकिन है चाचा लोग, ये कलयुग लगा है, कलयुग में सब कुछ संभव है, वैसे मैथ में भी है। अब देखो लॉजिक समझो कैसे आया, वो तो सब मजाक की बात थी। देखिए पहले तो ये समझिए कि आप लोगों में से काफी सोच रहे होंगे माइनस का दो काहे ना लिखा। तो पहले तो ये समझिए कि इकाई अंक मेरे भाई, मेरे बाबू, मेरे बंधु, मेरे साथी कभी जी माइनस में हो नहीं सकता है। किसी भी संख्या का इकाई अंक कभी निगेटिव नहीं हो सकता है। जैसे मान लीजिए कि मुझे लिखना है ये नंबर, ये चार है, पाँच है, तीन है, दो है, पाँच है, नौ है, और मैं इसका लास्ट का अंक कहूं कि माइनस कर दूं माइनस दो, तो ऐसा होगा क्या? फिर तो ये अलग हो जाएगी ना संख्या, कहेंगे ये तो माइनस दो इसमें घटा रहे हैं। लेकिन अगर इसमें कहूं माइनस नौ कर दूं तो क्या ये इसका भाग रह जाएगा? नहीं ना, यानी इसके इकाई अंक को नौ को हम माइनस में नहीं लिख सकते इस संख्या में, फिर वो अलग हो जाएगी अगर बीच में माइनस लगा दोगे तो। तो किसी भी संख्या का इकाई अंक कभी माइनस हो नहीं सकता है, पहली बात। दूसरी बात समझिए, आठ कैसे आया, इसका मतलब समझिए, मैं सब बता रहा हूं क्लियर। जब ऐसी स्थिति कहीं आती इकाई अंक में छोटी संख्या से बड़ी संख्या घटाना पड़े तो हम उसके आगे एक मान लेते हैं कि ये चौदह है, चौदह में से छह गए आठ, समझ रहे हो? हमेशा एक मान लेते हैं। मानते कैसे हैं, क्यों मानते हैं वो भी समझ लो।
समझ लो सब कैसे होता है, क्यों मानते हैं वो भी समझ लो। देखो मेरे भाई, पहले मतलब समझो, मतलब तुम समझो, सुनो। ये नंबर था ना 282, इसकी घात थी 86, इसको हम लोगों ने हल किया और पाया कि इसका इकाई अंक 4 है। बोलो मिला ना। ये नंबर था 196 और इसका घात 42, इसको हम लोगों ने हल किया, पाया कि इसका इकाई अंक 6 है। अब मत पूछना कि ये 4 और 6 कैसे आया, ये यहां से तुम पा चुके हो, इतना तो पा ही चुके हो ना। तो ये हमने पाया कि 4 है, इसका पाया था कि 6 है, ये है ना। अब ये बताओ, ये संख्या बड़ी है 282 इससे ना, इसकी घात भी बड़ी है, इसका मतलब इसका जो मान आएगा टोटल कुछ भी गुणा करोगे बहुत बड़ी संख्या आएगी, लेकिन लास्ट में 4 आएगा। मैं बोलो आएगा ना। और उसके 4 के पहले कुछ ना कुछ तो रहेगी, गिनती नहीं रहेगी। मान लो एग्जाम्पल के लिए इसके पहले मान लो ऐसे है, ऐसे है, मान लो, मैं मान रहा हूं, रियल में ऐसा है नहीं, तो हम क्या करेंगे भाई साहब, अगर ये 6 नहीं घट रहा, हाँ इसके पहले भी बहुत कुछ होगा, जैसे मान लो इसके पहले ऐसे कुछ है, ऐसे कुछ भी है वन टू ये एग्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं बस। तो अगर ये 4 में से नहीं घट रहा मेरे भाई 6, तो पिछवा से उधार लेते हैं ना, पड़ोसन के यहाँ उधार लेते हैं कि नहीं, नमक खत्म हो जाता तो मांग लाते हैं नहीं जाके, है ना। तो वैसे क्या करेंगे, इसमें से उधार ले लिए मेरे बाबू मेरे भाई, उधार ले लिए, ठीक है। तो ये क्या होगा, 14 में से 6 गए 8, समझ में आया? ये तरीका होता है, आया समझ में? तो अब मत पूछना, कंफ्यूज मत होना कि ये कैसे आता है। तो ऐसे अगर कहीं भी स्थिति बनती है तो तुम ऐसे ही करोगे, ठीक है। ओके, कोई डाउट किसी को, कोई कंफ्यूजन नहीं ना? ठीक है। अब देखो आगे, माइनस वाला ये पहला क्वेश्चन था। इस तरह से और भी क्वेश्चन मैंने लिखा नहीं है फिलहाल, लेकिन मैं कराऊंगा अभी आपको और भी। एक और लिख लो, एक और लिख लीजिए, ऐसे ही लिखिए 2017, समझने की कोशिश करोगे तभी आएगा। इसकी पावर 139, 245, इसकी पावर 87 में इकाई अंक बताओ क्या आएगा। इसके ऑप्शन भी इसी में से सही हैं, बोलो।
जो शुरू से देख रहा है सिर्फ उसी को समझ में आएगा। अर्पिता यादव कुछ समझ में आ रहा है? इसमें पल्ले नहीं पड़ रहा होगा आपको क्योंकि ये क्लास बेसिक वाली नहीं है। लाइट थोड़ा कम आ रही है क्या स्क्रीन पे? पूरा है? इसमें यूनिट डिजिट क्या होगा, एक बार कोशिश करिए। देखिए बहुत सिंपल है इसमें भी। आ, कोई बताया? Ishwar Dayal, very good. Arpit Singh, मोहित, मैं सामने ही ले लेता हूं। अश्वनी, साइजा परवीन, ठीक है, आप लोगों ने कोशिश किया, बढ़िया है, आएगा। देखिए मुझे लग रहा है कि अभी अभी आ रही, तो जो भी अभी अभी आ रहे हैं, क्लास का टाइम आठ बजे है, अगर आप समय पे जुड़ेंगे तो सब समझ में आएगा, पक्का आएगा, लेकिन समय पे नहीं आओगे तो नहीं आएगा। छह क्लास है ना ये, सिक्स नंबर, पीछे की पांच क्लास जा करके ईमानदारी से देखिए, सब आएगा। जिनको बेसिक कुछ भी नहीं आता है पहले वो बेसिक पढ़ लें PVR स्टडी ऐप में जाके, एकदम जीरो लेवल वाली, जिसमें जोड़ घटाना हाथ पकड़ के सिखाते हैं। आइए, इसका आंसर आठ आएगा। कैसे? इसका लास्ट का डिजिट लो सेवन, भैया हो इसको भाग कर लो बाबू उनतालीस को चार से, कितना शेषफल आएगा? चार नवाई छत्तीस, तीन शेषफल आएगा ना। तो यहाँ पे सिर्फ हमें वही से मतलब है। इसका लास्ट अंक ले लिया पांच। वैसे तो मैं बताया था कि पांच की कोई भी घात रहेगी, अगर आधार में पांच है, एक है या जीरो है या छह है, तो उसका इकाई अंक हमेशा वही गिनती रहती है, लेकिन फिर भी करके दिखा दे रहा हूं। इसको जब हम चार से भाग करेंगे मेरे भाई, तो चार दूना आठ, ये चार एक कम चार, तीन आएगा, बचेगा तीन बचेगा ना। हाँ, यानी इसकी घात क्या बचेगी? तीन। ये माइनस चल रहा है ना, ठीक है। तो सात सत्ता उनचास, सत्ते तीन सौ तिरालीस, इसमें कोई डाउट? ये एक सौ पच्चीस। हमें क्या करना है, इसको घटाना है। हम इसे घटाएंगे ना ही, काय को घटाएंगे, इसे क्या मतलब है, हम सिर्फ इकाई अंक घटाएंगे बस ये, यानी तीन में से पांच घटाएंगे और बराबर आठ लिखेंगे। आप कहोगे कहो गुरुजी ये का समझा रहे हो कि तीन में से पांच घटाओगे तो आठ आएगा, ये कौन सी गणित है, कहां से पढ़ के आवा, हम बता बताइए कहां से आवा, ये देखा पहले, अभी अभी कॉन्सेप्ट समझाया हूं कि अगर गिनती आगे वाली छोटी है तो हमेशा उसके आगे एक मान लेते हैं और मान के तब घटाते हैं, इकाई अंक है। ये ट्रिक चल रही, कोई बेस नहीं चल रहा इसमें, कोई बेसिक नहीं है कुछ भी।
मैथ के लोग हैं हम लोग, सब्जी मान करके सूखे रोटी खा जाते हैं। तो ये तो क्वेश्चन है, हम मान लिए हमारे सामने एक हजार बच्चे बैठे हैं तब मैं पढ़ा रहा हूं, नहीं तो वैसे देखो तो हमारे सामने क्या है, उधर कैमरा लगा है, उधर लैपटॉप है, डेस्कटॉप है, उधर पंखा चल रहा है, उधर कुर्सी रखी है, एक को प्राणी नहीं इस कमरे में, सुनसान है एकदम, लेकिन फिर भी मैं ऐसे चिल्ला रहा हूं, ऐसे लग रहा है मेरे सामने पूरी महफिल लगी है। क्यों? क्योंकि हम मैथ के टीचर हैं, हमने मान लिया कि आप लोग मेरे सामने बैठे हो, इसीलिए तो हम शादी नहीं कर रहे हैं आज तक। मैंने मान लिया कि मेरी शादी हो गई, समझ रहे हो? तो बस मान के काम चल रहा है। चलो तो ये हो गया। इसका लॉजिक मैं अभी आपको और भी समझाया था, डीटीएल में समझाया था पिछले क्वेश्चन में कैसे आया था ना, क्योंकि ये गिनती बड़ी है, इसका स्क्वायर करोगे कुछ भी आएगा, वन टू वाली इकाई अंक तीन आया था, इसका करोगे कुछ भी आएगा, इकाई अंक पांच आया था। भाई साहब इसका मान इससे तो ज्यादा होगा ना, तो ये घट जाएगा इसमें से, अगर तीन से नहीं घटेगा तो उधार लोगे। अभी अभी जस्ट जो पिछला क्वेश्चन कराया हूं उसको जाके देख लो, उसमें ये बताया हूं कैसे आया। साहिल समझ में आ रहा कुछ? साहिल गेमिंग कुछ पल्ले पड़ रहा है? ठीक है, तो इसको मिटाता हूं। इस तरह से आपका ये घटाने वाला भी खत्म होता है यार। देखिए टाइम लगता है क्लास खत्म करने में, समय लगता है। आप सभी ईमानदारी से बताइए, क्या आपको समझ में आया? यस या नो? नहीं आया तो हार नहीं मानना, बिल्कुल भी हार नहीं मानना है। बोलिए यस या नो। आया समझ में? आ रहा है समझ में? लेकिन आप लोग नहीं मानना मेरे जैसे सब कुछ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा सब फिर। आ, तो ये हो गया। अब इस तरह के कुछ क्वेश्चन कर लेंगे आप लोग। फैक्टोरियल वाला है अगला टाइप, लेकिन रात के नौ बजे मैं सोच रहा हूँ अगली क्लास चला दिया जाए बेसिक वाला, चाहे आधा घंटा पढ़ा दो, लेकिन चलना चाहिए ना। हाँ क्या करूँ, और पढ़ाऊँ? इसमें कुछ और क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। फैक्टोरियल वाला एक अलग इसी में टाइप है, उसके बारे में बता दूंगा। क्वेश्चन नेक्स्ट टाइप का, इस पे टेन नंबर लिख लो, ये कोड है, क्वेश्चन नंबर नहीं है। आ, तो लिखो वन जीरो थ्री फाइव, इसकी power three zero five, okay, minus one one five twenty three में इकाई अंक बताओ। ये पहला एक क्वेश्चन हो गया।
में इकाई अंक कर लोगे सभी? भारत यादव, ईमानदारी से बताओ, कर लोगे ना? इकाई अंक बताओ, इसको पंद्रह कर लो, काहे हमेशा वही करोगे। चलो ये तीन क्वेश्चन आप लोग करेंगे और मुझे बताएंगे, ठीक है। नौ बजे से BASIC MATHS बहुत दिन से होती है, तो कुछ ना कुछ उस टाइम आना चाहिए, नहीं तो बच्चों का बिलीव गड़बड़ हो रहा है, टाइम गड़बड़ हो जाएगा। तो नौ बजे कुछ ना कुछ आएगा, मैं जरूर आऊँगा लाइव। तो आज के लिए इतना ही। अगली क्लास में हम फैक्टोरियल वाला पढ़ेंगे। फैक्टोरियल में जैसे ये होता है, जैसे मान लो तीन फैक्टोरियल लगा है ना, विस्मय बोधक शायद चिन्ह बोलते हैं हिंदी में ना, इसे ऐसे लगता है फैक्टोरियल। ये ये फैक्टोरियल का मतलब समझ लीजिए, फैक्टोरियल का मतलब ये होता है कि तीन गुणे दो गुणे एक, यानी तीन फैक्टोरियल का मान छह आता है। डिटेल में समझाऊंगा नेक्स्ट क्लास में।